क्या फेक न्यूज के शिकार होकर बाबा बागेश्वर एकांत में जाने वाले हैं? जब से बाबा बागेश्वर ने ऐलान किया है कि 15 जून से वे एकांतवास करेंगे, तब से हर कोई थोड़ा हैरान है, क्योंकि अक्सर भक्तों में घिरे रहने वाले बाबा ने अचानक एकांतवास का ऐलान क्यों किया? कहीं इसके पीछे उनकी शादी वाली बात तो नहीं। आपको बता दें कि बागेश्वर धाम के पीठाधीश्वर dhirendra krishna shastri से शादी का सपना संजोए एमबीबीएस स्टूडेंट Shivranjani Tiwari ने बांदा से बागेश्वर के लिए निकल चुकी हैं। वे 16 जून को बागेश्वर धाम पहुंचेंगी। लेकिन जब शिवरंजनी को पता चला कि बाबा 15 जून के बाद एकांतवास में जाने वाले हैं तो वह परेशान नजर आई, पर उन्होंने उम्मीद जताई है कि वह बाबा से जरूर मिलेंगी। बता दें कि शिवरंजनी ने कहा कि बाबा बागेश्वर धाम में कभी कोई निराश नहीं लौटा है, वहां सभी की सुनवाई होती है। उन्होंने कविता के माध्यम से कहा कि मन में बसाकर तेरी मूर्ति, उतारू मैं प्राणनाथ तेरी आरती। इसके आगे शिवरंजनी ने कहा कि हम लोग गंगोत्री धाम से बागेश्वर धाम आ रहे हैं। करीब 1300 किलोमीटर की पदयात्रा है ये। हम बिल्कुल मंजिल के करीब पहुंच चुके हैं। 50 डिग्री तापमान में हम सभी ने पदयात्रा की है। बता दें कि 20 साल की शिवरंजनी इन दिनों सुर्खियों में बनी हुई है। वह अपनी मनोकामना का कलश लेकर बागेश्वर जा रही हैं। साथ ही बाबा dhirendra shastri को प्राणनाथ बता रही हैं। दूसरी ओर बाबा बागेश्वर उन्हें बिटिया बता रहे हैं। इसको लेकर जब शिवरंजनी से सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि वो ऐसे किसी बयान से अवगत नहीं है। वहीं एक इंटरव्यू में शिवरंजनी से पूछा गया कि अगर dhirendra krishna shastri ने शादी से इनकार कर दिया तो आप क्या करेंगी? इस सवाल पर शिवरंजनी मुस्कुराते हुए कहा कि मैंने तो कभी कहा ही नहीं कि मैं शादी करने जा रही हूँ या शादी का प्रस्ताव लेकर जा रही हूँ। मैं तो उन्हें प्राणनाथ बोलती हूँ, वो मेरे प्राणनाथ हैं, आगे भी रहेंगे। मैं उन्हें भगवान मानती हूँ, इसलिए उन्हें प्राणनाथ बोलती हूँ। मेरी कोशिश है कि मैं 16 जून को उनके धाम पहुंचूंगी, मगर गर्मी बहुत ज्यादा है, इसलिए एक या दो दिन आगे पीछे हो सकता है। फिलहाल देश दुनिया के तमाम खबरों के लिए बने रहे janhit times के साथ।